हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Be English Tanker में। गाइस आज हम करने वाले हैं एक स्टोरी, बहुत ही अच्छी है, बुक में से करेंगे। इसकी बताती जाऊंगी मैं आपको हिंदी, ठीक है, और साथ साथ में जो भी ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर होगा उसको भी हम अच्छे से समझेंगे, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। आप कुछ भी रीड कर लो, अगर आपको ग्रामेटिकली स्ट्रक्चर्स नहीं आते हैं तो आप उसका सेंस को बिल्कुल समझ नहीं पाओगे, है ना। तो इसको आप ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छी स्टोरी है। लास्ट में मैं आपको बुक भी दिखा दूंगी कौन सी बुक है, वो आप ले भी सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए, बहुत बच्चे हैं देखते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, आपका कुछ नहीं जाता है, लेकिन हमारी बहुत मेहनत लगती है, तो हमें लगता है हमें एक लाइक के रूप में एक रिवॉर्ड मिल रहा है बच्चों से, है ना। तो अगर अच्छी लगे तो कमेंट भी कर सकते हैं। चलिए, नेलीज लॉस्ट वॉइस, नेली की अपोस्ट्रोफी एस लगा है, काके की का सेंस देता है। नेली की लॉस्ट होता है खोई हुई, खोई हुई आवाज, ठीक है ना। नेलीज लॉस्ट वॉइस, अब ये लॉस्ट क्या है, ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है, है ना, पास्ट पार्टिसिपल। क्यों? क्योंकि नाउन के की विशेषता बता रहा है। वॉइस क्या है, नाउन है, इसकी कैसी वॉइस, लॉस्ट वॉइस मीन्स खोई हुई आवाज, ठीक है ना। चलिए, Nelly was the star singer in the school choir. Nelly थी, वॉज लगा है तो मीन्स नेली अकेली है, इसलिए वॉज का यूज हुआ है। अगर ज्यादा गर्ल्स होती इसके साथ तो हम वर लगाते, ठीक है ना। नेली वॉज the star, बहुत ही अच्छी बेहतरीन क्या थी, संगीतकार थी। In the school choir, school के मंडली में या ग्रुप में कॉयर होता है जिसमें सारे गाना गाने वाले होते हैं। She had a beautiful voice, उसकी थी। अब ये वाला जो हैड लगा है इसके साथ अगर थर्ड फॉर्म होती तो वो कौन सा टेंस होता, पास्ट परफेक्ट होता, लेकिन इसमें अभी तो कोई भी थर्ड फॉर्म नहीं है, एक्शन नहीं दिखाया गया है, तो ये सिंपल हैड है। इसका मीनिंग होता है कोई भी चीज पास होना। पास्ट में है तो हैड लगेगी, अगर प्रेजेंट में होता तो हैज have होता यहाँ पर, ठीक है ना। She had a beautiful voice, उसकी थी, क्या थी, एक बहुत सुंदर आवाज थी, क्लियर थी, साफ थी और बहुत मजबूत थी। When she sang, जब उसने गाया, सेकेंड फॉर्म लगी है, पास्ट इनडेफिनिट है, है ना, आ ए ई का सेंस आता है। उसने, जब उसने गाया, पीपल, लोग, वुड, पीपल जो थे, people would stop whatever they were doing and simply listen. Would लगा है पास्ट में, जब हम कोई भी काम करते हैं, किसी आदत को दिखाते हैं, है ना, तो उसमें हम क्या लगाते हैं, यूज टू। तो यूज टू की जगह पे हम वुड भी यूज करते हैं और वुड की जगह हम यूज टू भी लगा सकते हैं।
People used to stop whatever means हर काम को छोड़ दिया करते थे, रोक देते थे। वुड स्टॉप छोड़ देते थे, रोक देते थे। What ever जो भी, दे वर डूइंग वो कर रहे थे। वर के साथ फर्स्ट फॉर्म I N G है, पास्ट कंटिन्यूअस, रहा था, रहे थे, ठीक है। दे किसके लिए लगाया है? लोगों के लिए। दे वर डूइंग जो वो कर रहे थे, एंड सिंपली और सिर्फ सुनते थे, ठीक है ना। लिसन होता है सुनना। She enjoyed singing, वह क्या करती थी? इंजॉय करती थी। किसको? सिंगिंग को, अपने गाने को सिंग इंजॉय करती थी। In the house, at school, school में, in the bath, in the garden, ठीक है ना, घर में, स्कूल में, नहाते टाइम और गार्डन में। You could hear her humming even when she did her homework और helped mother clean the floor. You could, तुम सुन सकते थे। Here mean सुनना, कुड लगा है, सकता है, सकते हैं का सेंस आएगा। तुम उसे सुन सकते हो। <clears throat> सॉरी, क्या करते हुए? गुनगुनाते हुए। हर हमिंग, हमिंग मीन्स गुनगुनाना। इवन मीन्स सुन भी सकते हो, इवन मीन्स भी। कब सुन सकते हो? जब she did her homework, जब वो अपना काम करती थी। डू की सेकेंड फॉर्म है did, past indefinite का सेंस दे रहा है। जब वह करती थी अपना घर का काम, होमवर्क, और सहायता करती थी किसकी? अपनी मदर की, क्लीन the floor, जो फर्श है उसको साफ करने में, ठीक है ना। जैसे कि अब वो कर रही है और गाना भी गा रही है, फर्श भी साफ कर रही है अपनी मदर के साथ। आगे देखते हैं। But one day Nellie woke up, एक दिन नेली उठी, सोकर उठी, वॉक अप एंड फाउंड, उसने क्या पाया? उसने पाया she could just whisper, उसने क्या पाया कि वो सिर्फ क्या कर सकती थी? सिर्फ विस्पर। विस्पर होता है फुसफुसाना, मीन्स हल्के हल्के बोलना, आवाज नहीं निकलना। She had lost her voice, वो अब देखिए हैड के साथ ये क्या लगा है? थर्ड फॉर्म है ना, तो ये कौन सा टेंस है? पास्ट परफेक्ट, चुका था, चुके थे, आ था, ई थी, इसका सेंस आता है इस इस टेंस में। She had lost, lost होता है खोना, खो चुकी थी। क्या खो चुकी थी? अपनी आवाज। She was in tear, वो टीयर में थी, मीन्स आंसू थे उसकी आंखों में। They took her, they means उसका जो परिवार है, परिवार के जो लोग हैं उसके लिए दे लगाया है। दे टुक हर, उसको ले गए। टेक लेना, टुक ले गए, हर उसे, टू अ डॉक्टर, एक डॉक्टर के पास। अब देखिए डॉक्टर की क्या बताई गई है यहाँ पर, विशेषता बताई गई है, रिलेटिव प्रोनाउन का काम कर रहा है ये। Who gave हर, जिसने दी, क्या दी उसे, सम मेडिसिन, कुछ दवाइयां दी, ठीक है ना। ये हु किसके लिए लगाया गया है? डॉक्टर के लिए। तो ये किसका काम कर रहा है? रिलेटिव प्रोनाउन का।
Who gave her some medicine. She had all the medicine. उसने खाई, ठीक है, उसने खाई। She had all the, जैसे हम कहते हैं ना she is having, she is having, वो खा रही है, अगर वो खा चुकी है तो she had, she had all the medicine, उसने सारी दवाइयाँ खाई। बट समथिंग वॉज रॉन्ग, कुछ गलत था, ठीक है। Her voice had vanished, her voice, उसकी जो आवाज़ है वो जा चुकी थी, मीन्स खत्म हो चुकी थी। हैड वैनिश्ड कौन सा टेंस है? Past perfect. चलिए, Nellie became very depressed and sad. Nellie जो थी वो हो गई, सेकेंड फॉर्म लगा है, पास्ट इंडेफिनिट है, वेरी डिप्रेस्ड बहुत दुखी और उदास हो गई। She would sit in, would लगा है, अगेन देखिए वो बैठा करती थी, है ना। She would, इसकी जगह पे हम यूज टू का भी यूज कर सकते हैं, यूज टू नहीं लगाना तो आप वुड भी यूज कर सकते हो। पास्ट की कोई भी आदत को दिखाने के लिए हम वुड या फिर यूज टू का यूज कर सकते हैं। She use to sit, वो बैठा करती, कहाँ पर? इन the garden, बाग में, एंड लिसन और सुनती, टू ऑल the bird, सभी पक्षियों को गाते हुए। अब ये क्या है गाते हुए, सिंगिंग, I N G क्यों लगा है? ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, ठीक है। मीन्स किसकी, कैसे देखती वो बर्ड्स को, बर्ड्स की, बर्ड्स नाउन है, है ना, उसकी विशेषता बता रहा है कि वो कैसे बर्ड्स को देखती, वो क्या थे, गाते हुए बर्ड्स। तो वो विशेषता बता रही है बर्ड्स की। नाउन की जो विशेषता बताए वो क्या होता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल होता है या एडजेक्टिव, ठीक है। काम किसका करता है, एडजेक्टिव का। एंड the sound, आवाज सुनती किसकी, ऑफ the breeze, हवा की, इन the tree, पेड़ों में से जो हवा की आवाज आती है उसको सुनती। She felt, उसने महसूस किया, सेकेंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट है। एवरी वन वॉज सिंगिंग, कि हर कोई, वॉज के साथ फर्स्ट फॉर्म I N G है, हर कोई गा रहा था, वॉज है ना, I N G है और फर्स्ट फॉर्म है, पास्ट कंटिन्यूअस है, रहा था रहे थे का सेंस आ रहा है। वॉज सिंगिंग, गा रहा था, एक्सेप्ट हर मीन्स उसे छोड़कर। एक्सेप्ट हम कम लगाते हैं जब हम दो चीजों में डिफरेंस को दिखाते हैं, मीन्स उसे छोड़कर बाकी सब गा रहे हैं। One day as she sat, एक दिन जैसे ही वो बैठी, सैट इन the garden, बाग में बैठी, a leaf fell out of a tree, एक पत्ता गिरा, फेल आउट ऑफ किससे, एक ट्री से, ठीक है। It was a very pretty maple leaf. मुझे पता है मैं थोड़ा फास्ट पढ़ाती हूँ, लेकिन कोशिश करूंगी अब से मैं धीरे धीरे बोलूँ, ठीक है ना। It was a very pretty maple leaf, वह थी, क्या थी, अ वेरी प्रिटी, बहुत सुंदर। मैपल क्या होता है, एक लीफ होती है, हम्म मैपल का एक पौधा होता है, उसकी लीफ, मैपल लीफ।
Nelly picked it up, Nelly ने उसे उठाया, ठीक है, पिक्ड it up, it किसके लिए लगाया? लीफ के लिए। नेली ने उसे उठाया, picked it up and saw it shimmering, और देखा, सेकेंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट है, देखा उसे शिमरिंग चमकते हुए इन the sunlight. Again क्या है, शिमरिंग क्या है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है। इन the sunlight, सूर्य की रोशनी में चमकते हुए उसने उस लीफ को देखा। She looked closely, उसने बहुत पास से देखा, एंड फाउंड, और पाया, a small beautiful golden fairy sitting on a leaf. A beautiful बहुत सुंदर और सुनहरी परी बैठी हुई ऑन the leaf, leaf के ऊपर। क्लियर है, समझ आ रहा है? जब वो गार्डन में बैठी थी तो वहां पर एक मेपल ट्री नीचे गिरा, मेपल पत्ता गिरा नीचे, तो जब उसने ध्यान से देखा उसको तो वो चमकता हुआ, सूर्य की रोशनी में चमकता हुआ पत्ता था। जब उसने पास से देखा, बहुत पास से, तो उस पत्ते पर देखो क्या है, फेरी है। She found small beautiful golden fairy, सुनहरी परी, सिटिंग बैठे हुए ऑन the leaf. आगे देखते हैं, उसने बोला hello Nelly said the golden fairy. कहा, किसने कहा? गोल्डन फेरी, सुनहरी परी ने कहा कि हेलो नेली। उसने बोला hello said Nelly in a whisper, उसने भी फुसफुसाते हुए कहा क्योंकि वो बोल तो पा नहीं रही थी। Hello Sally said Nelly in a whisper. She signalled that she couldn't speak. इसको थोड़ा सा मैं और ऊपर कर लेती हूँ ताकि आप अच्छे से देख पाओ, ठीक है। She signalled, उसने संकेत दिया, सिग्नल होता है संकेत देना, सेकेंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट है, संकेत दिया कि she couldn't speak, कि वो बोल नहीं सकती। I know, उसने कहा कि मुझे पता है, आई के साथ फर्स्ट फॉर्म लगी है, किसका है ये sentence? Present indefinite. I we you they he she it, किसके साथ भी जब फर्स्ट फॉर्म लगता है, I we you they specially, ठीक है, उसके साथ फर्स्ट फॉर्म लगे तो क्या होता है? प्रेजेंट इंडेफिनिट, कि मुझे पता है। सेड the फेरी, फेरी ने कहा। I am fairy of golden voice, कि मैं हूँ, क्या हूँ? परी हूँ, किसकी? सुनहरी आवाज की। And I know all about you, कि मुझे पता है तुम्हारे बारे में सब, all about you. I think I can help, मुझे लगता है कि मैं सहायता कर सकती हूँ। बट, लेकिन, बट you must follow, तुम्हें क्या करना चाहिए? कहना मानना चाहिए, मुझे फॉलो करना चाहिए। Everything you must follow I tell you, मैं जो तुम्हें बताती हूँ। And keep it a secret, और इसको रखना, क्या रखना? एक सीक्रेट, रहस्य रखना। नेली नॉडेड, नेली ने अपना सिर हिलाया। सिर हिलाने को क्या बोलते हैं? नॉडेड, ठीक है ना। You see, देखो, देखो नेली, you see means उसने बोला देखो Nelly, instructed the fairy, fairy ने उसे समझाया। Doctors don't believe in fairies, जो डॉक्टर हैं वो विश्वास नहीं करते हैं। ये किसका है? प्रेजेंट इंडेफिनिट का नेगेटिव है ये। जब हम नेगेटिव बनाते हैं तो do not, does not लगाते हैं ना, तो ये उसी का है। Doctors do not believe in fairies, वो विश्वास नहीं करते परियों में। So we will keep our medicine a secret, so हमें, we will keep, हम रखेंगे, विल के साथ फर्स्ट फॉर्म है, किसका सेंस है ये? फ्यूचर इंडेफिनिट का। कीप होता है रखना, उसके साथ हम गागे का सेंस देंगे, हम रखेंगे अपनी दवाई को एक रहस्य। कम आउट टू नाइट, आ जाओ आज रात को। When the stars shine, जब जो स्टार्स हैं वो शाइन करेंगे, है ना, जब स्टार्स शाइन करते हैं तब आज रात तुम आ जाओ। देखते हैं आगे क्या है। सो that night, सो उस रात Nelly came out, I came out, second form लगी है ना, पास्ट इंडेफिनिट है। I came out into the garden, बाग में आई। The fairy was waiting, जो फेरी थी वो क्या कर रही थी? वॉज के साथ first form I N G है। अब फर्स्ट फॉर्म का जो मीनिंग है उसके साथ हमें रहा था, रहे थे का सेंस देना है। वेट होता है इंतजार करना, इंतजार कर रही थी। ऑन अ पेटूनिया, पेटूनिया क्या होता है? एक पौधे का नाम है, ठीक है ना, पौधे के ऊपर वो इंतजार कर रही थी। She called, उसने बुलाया Nelly, and showed her the dew, उसने बुलाया नेली को और दिखाया, उसे दिखाया, क्या दिखाया? ड्यू, ओस, ओस की बूंदें होती है ना, ओस दिखाई इनसाइड the petunia, जो पेटूनिया का जो फ्लावर होता है उसके अंदर क्या दिखाई? ओस दिखाई। उसने बोला ड्रिंक this, इसे पियो, ड्रिंक this, ठीक है। She said, उसने कहा। सो, फिर नेली ने, नेली ड्रैंक the dew. अब देखिए उसने पहले बोला कि इसे पियो, drink this, so Nelly drank, उसने पी ली। जब हम पास्ट में बात करते हैं तो सेकेंड फॉर्म लगती है, ठीक है, उसने पी ली the dew, उस ओस को उसने पी लिया। <clears throat> Then the fairy brought rose petal, फिर जो परी थी ब्रॉट लाई, क्या लेकर आई? रोज पेटल्स, गुलाब के जो पत्ते होते हैं उनको रोल्ड करके, मीन्स ऐसे ऐसे उसने रोल्ड करा into a into a cup, एक कप के अंदर उसने रोल्ड करके गुलाब के जो पत्ते हैं लपेट कर उसको दिए। Inside it was something golden, उसके अंदर it was क्या था? कुछ सुनहरा सुनहरा था, गोल्डन था। This is special honey, यह एक खास शहद था, शहद है। Mixed with the nectar from flower, किससे मिक्स किया हुआ, मिला हुआ। नेक्टर क्या होता है? अमृत, ठीक है। Mixed with the nectar from the flower, flower से लिया हुआ जो अमृत होता है उसके साथ मिक्स करके जो हनी है वो है ये, खास हनी है ये।
Drink it up, इसे पी लो, ठीक है ना, ड्रिंक it up, इसे P low. And eat the rose, खा लो जो रोज हैं, जो गुलाब के पत्ते हैं, पेटल टू, पत्तों को भी खा लो, ठीक है ना। एक्सप्लेन the फेरी, फेरी ने उसे समझाया। आ रहा है समझ में? Nellie did all the all that the fairy told her. Nellie did, Nellie ने किया वो सब, ऑल that सब किया, the fairy told her, जो भी फेरी ने उसको बताया। Come and sit with me, she said. Fairy ने कहा कि कम आओ और मेरे साथ बैठो। नेली सैट डाउन, वो बैठ गई, beside her, beside her means उसकी बगल में, ठीक है, बगल में जाकर बैठ गई। And the fairy said she should try to hum something. Fairy ने कहा, ठीक है, she should, कि उसे क्या करना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए। Should try means कोशिश करनी चाहिए, टू हम गुनगुनाने की कुछ, ठीक है। Nelly try to hum, Nelly ने कोशिश की गुनगुनाने की। Silver starlight scattered around her like magic dust. Silver means चांदी की जो तारों से भरी जो रात थी, ठीक है, सिल्वर स्टारलाइट चांदी की तारों की जो आ, फैल गई, ठीक है, बिखर गई, अराउंड उसके आसपास, लाइक मैजिक डस्ट, जादू की धूल की तरह, जादू की धूल की तरह चांदी की जो स्टारलाइट है, जो तारे थे वो बिखर गए उसके आसपास। The fairy gave her a handful of starlight. परी ने दिए, पास्ट इंडेफिनिट, उसे अ हैंडफुल मुट्ठी भर ऑफ स्टारलाइट, कुछ तारे दिए चमकते हुए। नेलीज वॉइस वॉज बैक, तो नेली की जो वॉइस है वो वापस आ गई थी। She gave the fairy a hug, उसने दिया फेरी को एक हग दिया, गले मिली उसे। एज the fairy vanished, जैसे ही फेरी जो है वो चली गई, वैनिश्ड हो गई। नेली रैन, नेली भागी, in into in to tell her mother, ठीक है, अंदर भागी बताने के लिए अपनी माँ को। टू टेल मीन्स क्या है, ये इन्फिनेटिव होता है, ठीक है ना, जो पर्पस को दिखाता है। वो किस लिए भागी, बताने के लिए, किसको, अपनी माँ को। That her voice was back, कि जो उसकी वॉइस थी, उसकी आवाज़ थी, वो वापस आ गई थी, ठीक है। तो I hope ये जो स्टोरी है आपको अच्छी लगी गाइज, और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, और अगर कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ भी सकते हो, मैं उसका आंसर दूंगी आपको, ठीक है ना। और जितना हो सके इसको शेयर करें जो लोग सीखना चाहते हैं। ये देखिए, ये वाली बुक है बेस्ट ऑफ ग्रैंडमा's टेल, इसको आप लेकर रात में रीडिंग भी कर सकते हो। एक स्टोरी को अगर आप हर रोज़ पढ़ के सोया करोगे ना तो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होगी आपकी इंग्लिश में। ऐसी बहुत सारी बुक्स आती हैं तो वो आप ले सकते हो, ज़रूरी नहीं आपने यही लेनी है, कोई भी बुक ले सकते हो इंग्लिश की जो स्टोरीज होती हैं। पहले सिंपल स्टोरी से स्टार्ट करें, फिर आप थोड़ी एडवांस से स्टार्ट करें। तो I hope आपको अच्छी लगी गाइस, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। God bless you.